हाय एवरीवन, आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसी होम रेमेडी लेकर आई हूँ जो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ और वायरल इन्फेक्शन से राहत दिलाएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक पैन लेना है और उसमें ऐड करना है दो ग्लास पानी। अब हम उसमें ऐड करेंगे तेज पत्ता। तेज पत्ता इन्फेक्शन को दूर करता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चार पांच लौंग। लौंग सीने में से बलगम को निकालने में हेल्प करती है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दालचीनी। दालचीनी में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती हैं। अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ अदरक ऐड करेंगे जिससे इसका रस अच्छे से मिल जाए। अब इसमें ऐड करेंगे अजवाइन। अजवाइन कोल्ड, कफ और गले की प्रॉब्लम को दूर करती है। अब इसमें ऐड करेंगे गुड़। गुड़ की तासीर गर्म होती है जो सर्दी, खांसी और जुकाम से राहत दिलाती है और काढ़े का टेस्ट भी अच्छा आता है। अब इसमें मिलाएंगे हल्दी। हल्दी सीने में कफ और गले में खराश की प्रॉब्लम को दूर करती है और ये एंटीसेप्टिक होती है। अब हम इसमें मिलाएंगे तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्तों में एंटी फंगल और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमें सर्दी, खांसी और जुकाम से दूर रखती हैं। अब इसमें मिलाएंगे काला नमक। काले नमक से बलगम वाली खांसी दूर होती है। अब हमें काढ़े को लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है जिससे काढ़ा आधा रह जाए, यानी कि हमने दो ग्लास पानी रखा था और काढ़े को हमें इतना पकाना है कि वो एक ग्लास रह जाए।
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you
काढ़ा पकते पकते आधा रह गया है। अब हम इसे छानी से छान लेंगे। I hope ये वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। Thank you friends for watching this video.